हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में अलीगढ़ मुस्लिम सिटी में जो भी स्टूडेंट ऑनलाइन Counselling में पार्टिसिपेट कर चुके हैं या फिर आने वाले टाइम में करेंगे, उन स्टूडेंट के लिए जो कॉमन सा डाउट्स है एक एक करके थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम लगभग तीन से चार पॉइंट पे बात करेंगे। नंबर एक, AMU में जो नॉर्मली स्टूडेंट का वेटिंग लिस्ट में नाम होता है, यानी चांस मेमो लिस्ट में, या जिस भी स्टूडेंट का वेटिंग लिस्ट में नाम होता है उसका वेटिंग कैसे clear होगा, पहला। दूसरा, आपको form list के बारे में एक नया नाम आया है, ये form list क्या है इसके बारे में बात करेंगे। और तीसरी चीज़ ये कि जो स्टूडेंट जिनका फाइनली AMU में सिलेक्शन हो गया है, यानी form list में अगर नाम आता है तो उसके बाद आपको पेमेंट करना पड़ता है, तो पेमेंट के प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा जो स्टूडेंट ब्रांच अपग्रेड करने के बारे में बात करते हैं कि लाइक मुझे अपर चॉइस लोअर चॉइस कैसे मिलेगा, हायर चॉइस कैसे मिलेगा, या फिर पेमेंट करे या ना करे क्या होगा, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। मेरा ख्याल है इस वीडियो को ढंग से लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको सारे डाउट्स clear हो जाए। अगर एक बार में नहीं समझ में आता है दोबारा देखिए, लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और सर्च कर लेना है AMU exam controller, क्योंकि फ़िलहाल आपके लिए AMU के official website exam controller के वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करते रहा करना है। तो इससे पहले कि आगे हम बात करते हैं, सबसे पहले थोड़ा सा अपने हिसाब से मैं आपको समझाना चाहूँगा ये AMU का वेटिंग लिस्ट। आपको पता ही है कि AMU का जो है रिजल्ट्स आ रहे हैं। अब हो सकता है कि आपका नाम चांस मेमो लिस्ट में हो, या फिर स्पेशल कैटेगरी लिस्ट में हो, या फिर सेलेक्टेड लिस्ट में हो। हम किसी एक का एग्जाम्पल लेंगे और इस एग्जाम्पल के थ्रू हम सबको सब बताएंगे। पहली बात यह है, जैसे मैंने यहाँ पे फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में एक एग्जाम्पल लिया, बाकी आप खुद रिलेट करिएगा। वो क्या, जैसे कि जिस भी स्टूडेंट का सेलेक्टेड लिस्ट में नाम आए, इसका मतलब इन स्टूडेंट का हंड्रेड परसेंट एडमिशन मिलेगा। शर्त यह है कि ऑनलाइन Counselling सही से करना पड़ेगा। लेकिन जो चांस मेमो स्टूडेंट है, ये चांस मेमो वाले स्टूडेंट को ही वेटिंग लिस्ट बोलते हैं। जो चांस मेमो लिस्ट में नाम आया स्टूडेंट का, इनको ही वेटिंग लिस्ट बोलते हैं। और स्पेशल कैटेगरी में भी दो टाइप के लोग हैं, एक सेलेक्टेड है और दूसरा वेटिंग लिस्ट। वेटिंग का सिंबल अलग है और सेलेक्टेड का सिंबल अलग है। समझने के लिए मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ कि कौन स्टूडेंट वेटिंग में होंगे और कौन सेलेक्टेड में होंगे, उसके लिए हम बता देते रहें इस वीडियो में। अभी हम इसको जो है ओपन कर रहे हैं और ओपन कर लेने के बाद देखिए यहाँ पे एक इन्होंने सिंबल दिया है, जैसे अभी देखिए सारे स्टूडेंट हैं, इनका रैंक के हिसाब से वेटिंग मेंशन किया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे क्या रहा है, जिस भी स्टूडेंट के जस्ट आगे अगर डॉलर का साइन है, इसका मतलब उनका सेलेक्टेड सेलेक्ट हो चुका है। देखिए डॉलर का साइन का मतलब सेलेक्टेड है, और अगर हैशटैग का मतलब है, इस मतलब उनका स्पेशल कैटेगरी में है। तो अब ये देखिए कि ये स्टूडेंट है, अब ये इस स्टूडेंट का देखा जाए तो सेलेक्टेड लिस्ट में नाम है, और इन स्टूडेंट का देखा है मतलब सेलेक्टेड लिस्ट में वेटिंग में, सेलेक्टेड में दो वेटिंग पे है, मतलब दो वेटिंग नहीं कह सकते बल्कि दूसरे नंबर पे है। बट इनका देखा है तो वन फिफ्टी सेवन waiting में है ये, ये 157 waiting में है और ये सेकंड नंबर पे है सी ए कैटेगरी में। इस तरीके से आगे भी देखेंगे तो जिनका डॉलर है, देखिए इन स्टूडेंट का डॉलर इन दोनों का है, तो ये सेलेक्टेड हैं, ये waiting में है। ठीक, अब आते हैं आगे। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ तो पहले समझ में आया कि कौन waiting में है और कौन सेलेक्टेड में है। अब सवाल है कि waiting कैसे clear होता है AMU में। एक बड़ा सा इशू क्या है स्टूडेंट के साथ, पहले बात ये समझिए कि AMU का जो नॉर्मल रिजल्ट आता है उसमें ये कहीं मेंशन नहीं किया जाता है कि जो स्टूडेंट है। अच्छा, पहली बात ये जानिए, ये मेंशन करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि AMU में रिजर्वेशन पॉलिसीज है। Not only AMU, even देश के किसी भी यूनिवर्सिटी में जाइए, हर यूनिवर्सिटी में रिजर्वेशन नाम का क्राइटेरिया एडेड है। नॉर्मली हर यूनिवर्सिटी में प्रोसीजर अलग अलग होता है। जैसे अगर AMU की बात करें तो AMU में भी सिंपल रिजर्वेशन है, जनरल का है, ओबीसी है, एससी एसटी है। जनरल में मुस्लिम नॉन मुस्लिम दोनों आ जाते हैं, ओबीसी में भी मुस्लिम नॉन मुस्लिम दोनों आते हैं, एससी एस टीज़ में भी ऐसा ही सेम प्रोसीजर है। ऐसा नहीं कि हाँ गर्ल्स के लिए स्पेशल रिवीजन वहाँ पे है या फिर मुस्लिम स्टूडेंट के लिए स्पेशल, ऐसा कुछ नहीं है। सभी के लिए इन जनरल तरीके से सभी का सेम रिजर्वेशन पॉलिसीज वहाँ पे है, कोई अलग नहीं कि हाँ लाइक मुस्लिम स्टूडेंट को ज़्यादा प्रीफर और नॉन मुस्लिम, ऐसा कुछ नहीं है जहाँ तक मैं जानता हूँ अब। क्योंकि हुआ यह है कि AMU के पास जो माइनॉरिटी का स्टेटस था उसको उसके पास नहीं, उसका मामला कोर्ट में चल रहा है। तो अगर आप रिजल्ट देखेंगे तो रिजल्ट में बेसिकली ये कहीं मेंशन नहीं होता है कि जो स्टूडेंट है ये ओबीसी से है या एसटी से है या एससी से है या जनरल से है, ऐसा तो मेंशन होता नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि वो जो रैंक जो लिस्ट है वो बेसिकली मार्क्स के बेस पे है। अभी जैसे मैं वेटिंग लिस्ट दिखा रहा हूँ तो ये क्या है, ये जो स्टूडेंट है इनमें मार्क्स के बेस पे इनको ये रैंक मिला है। पहली बात, इसमें कैटेगरी के बेस पे नहीं है कि हाँ आप ओबीसी हैं तो आपको वन इलेवन है, नाइन्टी नाइन है और जनरल वालों को फिफ्टीन है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे मार्क्स के बेस पे waiting मिला है। अब हम आते हैं फाइनली, अब फाइनल बताएंगे waiting कैसे clear होगा। तो waiting clear जो होता है उसका एकदम सिंपल प्रोसेस क्या है वो बता रहा हूँ मैं। पहली चीज़ तो ये कि जो स्टूडेंट Counselling में पार्टिसिपेट किए हैं तो उनका सबसे पहला जो form लिस्ट वन, उस, आ, मतलब पहला जो नाम आएगा या पहला जो सिलेक्शन होगा उस, वो जिसका नाम आ, जो सेलेक्टेड लिस्ट में उनको पहले मौका मिलेगा। उसके बाद जो चांस में है उनको दोबारा मौका मिलेगा। अब चांस में waiting कैसे clear होगा, तो उसके लिए होता ही है कि मेरिट के बेस पे जिनका टॉप मोस्ट waiting में मार्क्स होता है उनको पहले मौका मिलता है। लेकिन एक स्टूडेंट का सवाल क्या होता है यहाँ पे कि सर कि एक स्टूडेंट ऐसा जिसका 200 waiting है, एक स्टूडेंट ऐसा है जिसका 300 waiting है। अब ऐसा है 300 का waiting clear हो गया, 200 का नहीं हुआ, तो ऐसा क्यों हुआ? इसका एकदम जेन्युइन जो मेरे पास जो सब, मतलब मेरे पास जो सोल्यूशन है वो यही, ये जो 300 वाले स्टूडेंट है हो सकता है ये एस सी, एस टी या ओ बी सी होंगे, और ये जो 200 वाले स्टूडेंट होंगे वो जनरल। आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा कि नॉर्मली AMU में जनरल स्टूडेंट का waiting कम clear होता है, वही S C, S C, S T, O B C candidate का waiting ज़्यादा clear होता है। इसलिए कई बार आप सुनेंगे कि 500 waiting clear हो गया होगा या 800 clear हो सकता है। वो 500 800 वाले जो स्टूडेंट होंगे वो S C, S T, O B C में से होंगे, और जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट होंगे वो हो सकता है 300 होंगे, उसका 300 तक ही clear होगा। तो इस बात को समझिए कि AMU में waiting कैसे clear होता है। तो सिंपल पहली waiting तो नॉर्मली मेरिट के बेस पे ही होता है, नंबर एक। दूसरा, waiting का जो प्रोसीजर है वो कैटेगरी वाइज है कि जैसे जनरल का सीट फिक्स होता है, आपको पता है कि जहाँ रिजर्वेशन हो वहाँ सीट फिक्स होगा। तो मान लीजिए कि अगर किसी ब्रांच में मान लीजिए कि हंड्रेड सीट्स है तो इतना जान रखें कि जनरल का जो सीट्स होगा वो अराउंड फोर्टी के आसपास होगा या फोर्टी फाइव के आसपास में। अब उसके बाद ओबीसी उठाइए तो ओबीसी में भी आ, हाँ ये है कि अब जिसमें अगर हम AMU में बात करें तो मुस्लिम वेमेन मुस्लिम वेमेन नहीं बल्कि गर्ल्स का जो सेपरेट लिस्ट आता है तो उस गर्ल्स में भी जनरल गर्ल्स होंगी, ओबीसी गर्ल्स होंगी, एससी एसटी गर्ल्स होंगी, उनका भी उसी हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उनका भी उस हिसाब से waiting clear होगा। मेरे ख्याल से समझ में आ गया। तो नॉर्मली जो waiting कैसे clear होता है, पहला मेरिट के बेस पे, दूसरा जिसका टॉप रैंक होगा नियर अबाउट में, जैसे किसी का रैंक waiting में भी one two three four five होगा, उनका सबसे पहले waiting clear होगा। ऑलरेडी इलेवन में बहुत सारे waiting clear हुए हैं, लेकिन waiting clear होने का प्रोसेस आपको समझ आ गया होगा। अब आपके सवाल होंगे form list. देखिए form list भी एक तरह का रिजल्ट है। form list का मतलब यह है कि जो स्टूडेंट Counselling में पार्टिसिपेट किए हैं, अब उसके बाद जो कैंडिडेट का सिलेक्शन लिस्ट आएगा, सेलेक्टेड लिस्ट आएगा, वही आपका form list है। यानी कि जो स्टूडेंट सेलेक्ट हो गए AMU में और जो Counselling में पार्टिसिपेट किए, अब उसके बाद अगर लिस्ट आता है उसको ही form list बोलता है। इस तरीके से आपको पता है कि form list में क्या होगा कि राउंड वन में एक form आएगा, राउंड टू में जो है फिर form list टू, यानी कि आपको पता है ना कि तीन राउंड में Counselling होगा। तो मैं पहली बात ये बता दूं कि सिर्फ राउंड एक में अगर कोई स्टूडेंट राउंड एक में कर चुके तो राउंड टू राउंड थ्री में Counselling करने की ज़रूरत नहीं, नंबर एक। दूसरा, राउंड एक अगर हो जाता है तो उसके बाद form list आएंगे, यानी form list का मतलब लिस्ट ऑफ सेलेक्टेड कैंडिडेट जिनको प्रोग्राम एडमिशन या AMU में कंफर्म मिल चुका है, बस उनको payment करना होगा। तो इसका मतलब है कि जिस भी स्टूडेंट का form list में नाम आता है उसके जस्ट बाद विद इन वन आवर या टू आवर या या विद इन नेक्स्ट डे आपको payment का ऑप्शन आएगा, मेक अ payment का ऑप्शन आएगा। कहाँ आएगा? वो आएगा आपके Counselling पोर्टल पे। मतलब सिंपल सी बात है, form list में अगर किसी स्टूडेंट का रोल नंबर आता है तो उस स्टूडेंट को फिर payment करना पड़ेगा। फिर एक सवाल होगा form list में किस स्टूडेंट का नाम आएगा, तो जिसका सेलेक्टेड लिस्ट में नाम उसका form list फर्स्ट नाम आएगा, जिसका waiting लिस्ट में नाम होगा उसका form list टू में आएगा। इस तरीके से और भी अगर waiting लिस्ट clear होते तो form list थ्री में नाम आएंगे। जैसे कि एक स्टूडेंट का मैंने डायरेक्ट payment कर दिया है और payment करने के बाद देखिए इस तरीके का जनरेट रिसिप्ट आ रहा है, तो इसका मतलब आपका payment हो चुका है। मतलब यहाँ पे जो स्टूडेंट सेलेक्ट हो जाएंगे फाइनली उसका मेक अ payment का ऑप्शन आएगा, payment करना पड़ेगा। Payment करते ही आपके पास एक फीस आएगा, उसको डाउनलोड करें। लेकिन याद रखें payment करने टाइम एक बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो एटी परसेंट स्टूडेंट गलत कर रहे हैं। Payment करने के लिए आपके पास डेबिट कार्ड होगा, एटीएम कार्ड होगा, डेबिट कार्ड यूज़ करिए। अगर आप फ़ोनपे पेटीएम यूज़ करते हैं तो गारंटेड आपका दिक्कत होगा ही, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट के साथ दिक्कत हुआ, आपके साथ भी होगा। तो डेबिट कार्ड यूज़ करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। क्योंकि दिक्कत क्या होता है, एक payment कर भी दिए फिर भी यहाँ पे मेक अ payment का ऑप्शन आता है, तो कहीं ना कहीं तो दिक्कत वाली बात है। क्या है, क्योंकि आपको थ्री डेज़ या टू डेज़ का टाइम ही मिलता है payment करने का, अगर उस डे में भी नहीं करते तो नुकसान आपका ही है, इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा। एक सवाल ये होगा सर ब्रांच अपग्रेड को लेकर कि ब्रांच अपग्रेड कैसे होगा। तो जब आप payment करेंगे, याद रखिए इस पिछले साल क्या हुआ था कि ब्रांच अपग्रेड form Counselling के टाइम में ही आया था कि आप लोअर या हायर चॉइस चाहते कौन से चाहते, लेकिन इस बार उन्होंने बदला है, हालांकि पिछले बार ही बदल दिया है। मतलब ये कि अगर आपको मान ली फोर चॉइस था या दो चॉइस था, आपको अगर सेकंड मिल गया तो अगर आप चाहते हैं कि फर्स्ट मिले तो उसके लिए तो पहला तो ये कि अगर फर्स्ट मेरिट के बेस पे मिलेगा नंबर एक, फर्स्ट जो मिलेगा मेरिट के बेस पे मिलेगा। लेकिन अगर फर्स्ट आपको चाहिए तो आप जब पेमेंट कर लेंगे तो पेमेंट होते ही लास्ट में एक ऑप्शन आता है कि क्या आप अपर चॉइस चाहते हैं या जो मिला उसी में खुश हैं, ऐसे ही रहेगा। तो अगर आप अपर चॉइस चाहते हैं देन यस पे टिक करें, और अगर नहीं चाहते नो पे टिक करेगा, इस तरीके से सबमिट करेगा, उसके बाद आपका पेमेंट हो जाएगा। फिर फीस स्लिप इस तरीके से जनरेट हो जाएगा। इफ इस फीस स्लिप को डाउनलोड करना है और साथ ही फिर एक और काम करना है, और एक और काम क्या करना है, यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड पे थ्री लाइन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है, और यहाँ पे एडमिशन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही ये एडमिशन कार्ड डाउनलोड कर लेना है। जितने भी स्टूडेंट पेमेंट करेंगे वो सभी दो काम जरूर कर लेंगे, एडमिशन का कार्ड डाउनलोड कर लेना और दूसरा फ़ी जो पेमेंट किया वो। मेरे ख्याल से waiting को लेकर, फॉर्म लिस्ट को लेकर, पेमेंट को लेकर, ब्रांच अपग्रेड को लेकर ये सारी चीज़ें clear हो चुका है। आगे फिर इस तरीके से और भी वीडियोज़ आएंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और कोई भी ऐसा डाउट्स क्वेरी हो आप कमेंट कीजिए। पेमेंट को लेकर मैं यही कर सकता हूँ कि थोड़ा सा अगर बाय the way फिर भी मान लीजिए कोई स्टूडेंट पेमेंट के बाद स्टिल में का पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है तो वो एक दिन का वेट करे और वेट करने के वेट कर ले, थोड़ा बाद में वो वेबसाइट अपडेट हो जाता है। नॉर्मली होता ही है कि यूपीआई, फ़ोनपे, पेटीएम में क्या होता है ना कि मैक्सिमम पेमेंट पे आउट होने की वजह से उसमें टेक्निकल इशू आता है, इसी वजह से मेगा पेमेंट का ऑप्शन आ जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि आप डेबिट कार्ड यूज़ करिए, बट स्टिल अगर किसी स्टूडेंट के साथ ऐसा इशू आता है तो उनको वेट करना चाहिए एटलीस्ट एक दिन का, उसके बाद वो ऑटोमेटिकली AMU अपडेट कर देंगे। अगर नहीं होता है उस केस में आप टेक्निकल सपोर्ट को मेल करिए, या फिर हो सकता है दोबारा पेमेंट भी लास्ट टाइम अगर बाय the way ऐसा हो कि टाइम चल चला जा रहा है और अपडेट नहीं हो तो फिर दोबारा पेमेंट करना पड़ सकता है, लेकिन इस बात का थोड़ा इंतजार कर लीजिएगा पेमेंट डे डे तक रहने तक। Thank you.